Hey everyone, welcome to our channel. तीन दिन पहले जब से Ola Electric ने ये ट्वीट किया है कि Ola S1 Pro का परचेज विंडो ओपन होने वाला है सेवनटीन एंड एटीन मार्च को, तब से लेके बहुत सारे लोगों के मन में यही हलचल मची हुई है कि कैसे ये ख़रीदा जाए। एंड आज 18 मार्च को जिन लोगों ने अभी तक रिज़र्व ही नहीं किया है उन लोगों को भी ये एक्सेस रहेगा कि Ola S1 Pro को ख़रीदने का। तो different शहर्स में different प्राइजेस क्यों है वही हम बात करेंगे आज इस वीडियो में। तो अगर आप लोगों को हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, उसके साथ साथ वो बेल आइकन भी ज़रूर दबाइए। तो चलिए अभी इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कल यानी कि सेवनटीन ऑफ मार्च को जो लोग खरीद रहे थे उनमें से बहुत सारे लोगों का, मतलब हमारे सब्सक्राइबर्स का different शहर से या फिर बोल सकते हैं कि different स्टेट से हमारे पास यही कमेंट आ रहा था कि वहाँ पे प्राइस बहुत हाई है, तो हमारा क्या था, हमने क्या पेमेंट किया था उस टाइम पे। तो हम लोग जब ये देखा कि हाँ different शहर में different प्राइजेस क्यों है, तो हमने different शहर्स का पिन कोड डाल के ये चेक किया ola ऐप में जाके। तो हमने देखा कि हाँ सच्ची में Ola S1 Pro का different शहर्स में different है। तो यहाँ पे मतलब पुणे पे जो प्राइस है वो लगभग 1.3 लाख है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ है प्राइस के नीचे कि इफ़ेक्टिव एक शोरूम प्राइस है। तो ये ऑलरेडी Subsidy को कट करके एंड ये एक शोरूम प्राइस है। लेकिन दूसरे शहर में जहाँ पे बहुत हाई प्राइस है तो वहाँ पे दिखा रहा है कि वो ऑन रोड प्राइस है विदाउट स्टेट Subsidy. तो वहाँ पे स्टेट Subsidy दिया हुआ नहीं है, मतलब कट किया हुआ नहीं है। तो अगर आपके स्टेट में Subsidy मिल रहा है तो आपको जब स्कूटर मिल जाएगा तब आपको जाके ये क्लेम करना होगा Subsidy के लिए एंड then आपके पास वो अमाउंट आ जाएगा। हालांकि मैं जब ये वीडियो बना रही थी तब आसाम एंड यूपी का प्राइस घट के कम हो गया है। जैसे कि आसाम में था 1.45 लाख लगभग एंड हो गया है अभी 1.3 लाख। यूपी का भी बहुत हाई था, वो हो गया है 1.3 लाख। तो आशा करती हूँ जिस स्टेट में भी अभी हाई प्राइस है वो भी घट के 1.3 लाख ही हो जाएगा आज। अभी Ola S1 Pro का जो बेस्ट प्राइस है वो है लगभग 1.3 लाख। तो Ola Electric की तरफ से यही बोला जा रहा है कि यही आपके पास लास्ट चांस है कि इस दाम में Ola S1 Pro को ख़रीदने का। एंड कल रात को भवेश अग्रवाल जी ने भी यही ट्वीट किया है कि नेक्स्ट टाइम जब ये परचेज विंडो ओपन होगा Ola S1 Pro का तब ये प्राइस बढ़ जाएगा। तो आपके पास यही सुनहरा मौका है आज रात मिडनाइट तक। तो जाइए ola ऐप में एंड जाके अपना मन पसंदीदा कलर चूज़ कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 11 कलर्स अभी अवेलेबल है इस गेरुआ को लेके।
एंड और भी एक बड़ी बात है कि अभी तक Ola Electric ने जो बोला है उस हिसाब से कि आज ही एक Gerua Color आपके लिए अवेलेबल रहेगा। तो अगर आप लोगों को Gerua Color अच्छा लगता है तो जाइए आज ही इस Ola S1 Pro को ख़रीद लीजिए। तो ये तो हो गया कि आपको आज ये Ola S1 Pro ख़रीदने का मौका मिल गया एंड आप ख़रीद सकते हैं। लेकिन अभी चलिए बात करते हैं इसकी पेमेंट के बारे में। तो अगर आप लोगों को आज ही ख़रीदना है तो एक बड़ा अमाउंट आपको पे करना होगा। तो उसके लिए अगर आप लोग रेडी नहीं हैं तो आप लोन भी ले सकते हैं। एंड लोन के लिए क्या-क्या ऑप्शंस है यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आप H D F C, I D F C और टाटा कैपिटल से लोन लेके ये ख़रीद सकते हैं। तो अगर आप लोग Ola S1 Pro को ख़रीदना चाहते हैं तो आपको ola ऐप में जाके ही ये ख़रीदना होगा। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो या फिर हेल्पफुल लगा हो तो please give a like for this video. हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड बेल आइकन भी ज़रूर दबाइए। उसके साथ साथ इसको शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा ताकि दूसरे लोगों को भी ये इन्फॉर्मेशन मिल जाए।